हेलो दोस्तों, नमस्कार, welcome सभी का हमारे vacancy era education में स्वागत है। एक बार फिर से हम आप लोगों के लिए काफ़ी अच्छी भर्ती लेके आए हैं। हम बात करेंगे इसमें करीबन 1700 के अधिकतम इसमें पोस्ट दी हुई है और इसका नोटिफिकेशन काफ़ी दिनों से, यानी कि बात करें मार्च 2020 से ही पब्लिक में रहा है। इस बार इसके आवेदन प्रक्रिया की घोषणा कर दी गई है। देखिएगा अब ये कब से होने वाला है, क्योंकि दोस्तों आप लोगों को इसके ऊपर मैं पहले भी वीडियो बना चुका हूँ जब इसकी पब्लिक ही हुई थी, यानी कि हमने इसके ऊपर बात की थी करीबन उन्नीस मार्च को इसके पब्लिक ही होने की जानकारी आपको दी थी। अब इसमें फिर से एक और अपडेट हुई है सामने, जो अपडेट आप लोगों के सामने मैं रखने वाला हूँ। जैसे कि सबसे पहले हम पिछले वाले नोटिफिकेशन की बात करें तो यहाँ पे पिछला वाला नोटिफिकेशन भी देख सकते हैं, करीबन 16 पेज का पूरा नोटिफिकेशन है। इसमें सिलेबस के लेके पोस्टों से लेके सारी जानकारी इसमें दी हुई है। आपको इसमें आवेदन करना होगा। आवेदन करने के लिए एप्लीकेशन फ़ीस की बात हुई है, एप्लीकेशन के साथ क्वालिफिकेशन की इसमें बात हुई है, सिलेबस की इसमें बात हुई है। ऐसी कई जानकारी हैं जो आप इसे इस नोटिफिकेशन के ज़रिए प्राप्त कर सकते हैं। इसमें दोनों ही हैं, हिंदी और इंग्लिश का लैंग्वेज का प्रयोग किया हुआ है। आप जैसे अपने कंफर्टेबल के अनुसार, यानी कि आप जैसे समझ सकते हैं वैसे ऐसे जानकारी ले सकते हैं। अगर आप इसमें रिटन टेस्ट की बात करें तो दोस्तों रिटन टेस्ट करीबन 300 मार्क्स का होगा। इसमें 300 मार्क्स हिंदी ए और बी भाग में इंग्लिश होगी, सी भाग में जर्नल वगैरह होने वाली है। लिखित एग्जाम की बात करें तो दो घंटे का पेपर होगा और इसमें पूरी जानकारी दी हुई है सिलेबस के अनुसार, संधि विच्छेद वगैरह हिंदी के अंदर क्या होगा, इंग्लिश के अंदर क्या होने वाले हैं, नेगेटिव मार्किंग इसमें दी हुई है। तो यानी कि दोस्तों अगर आप इसमें आवेदन करते हैं तो एक बार इससे नोटिफिकेशन पे नज़र डालिएगा ताकि आप लोग इसे समझ सकें और इसमें आवेदन कर सकें। तो दोस्तों मैं आपको इसमें ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करूँगा, आपको मैं सीधी जानकारी दूंगा। बस आपको समझना होगा कि ये क्या है क्या नहीं है अगर आप इसमें आवेदन करते हैं तो। तो दोस्तों सबसे पहले ये निकली हुई है वैकेंसी Rajasthan High Court से और राजस्थान उच्च न्यायालय से इसमें अपडेट हुई है। करीबन एक हज़ार सात सौ चौंतीस चौंतीस पोस्ट इसमें, एक हज़ार सात सौ चौंतीस पोस्ट इसमें लगभग दी हुई है। और फॉर्म भरने से पहले आपको ये ज़रूरी अपडेट देना या लेना ज़रूरी होगा। इसमें सिलेबस के बारे में आप अभी से तैयारी करना शुरू कर सकते हैं। इसके पिछले ईयर्स की कट ऑफ की बात करें तो पिछले ईयर्स की कट ऑफ भी आप इसमें देख सकते हैं। साथ ही अगर आपके पास दसवीं, मैक्सिमम तो स्टार्टिंग में दसवीं होना ज़रूरी है, फिर बाद में आपके पास ग्रेजुएशन, डिग्री, डिप्लोमा जो भी है वो सभी स्टूडेंट इसमें अप्लाई कर सकते हैं। अप्लाई करने के लिए आपको दो सौ पचास रुपये S C S T category को देना होगा, जबकि पाँच सौ रुपये की बात करें तो ओ बी सी और जनरल कैटेगरी को देना होगा। आवेदन की हम बात करें तो इसमें आप लोग आवेदन कर सकते हैं। करीबन एक अक्टूबर से आवेदन प्रक्रिया शुरू हो जाएगी और करीबन इसमें नौ नवंबर तक आप इसमें फ्लिप कर पाएंगे, यानी कि आपके पास पूरा एक महीने का टाइम दिया जाएगा। एक महीने के बाद ही आप इसकी तो इसकी एग्ज़ाम डेट फिक्स होगी, तब जाके आप इसमें एग्ज़ाम दे पाएंगे। तो मुझे नहीं लगता कि इस साल इसकी एग्ज़ाम होगी और देख सक-, देख सकते हैं अगले साल तक ये काफ़ी लंबी चलने वाली है।
राजस्थान में जो भी अभी तक वैकेंसी निकली है वो काफ़ी लंबी तक चली रही है। तो देखते हैं दोस्तों इसके आगे क्या होने वाला है। इसकी जब से आवेदन प्रक्रिया शुरू होगी तो आप हमें कमेंट में लिखिए, हम आपको इसका पूरा फॉर्म वीडियो बना के ज़रूर देंगे। अगर आपके जितने कमेंट होंगे उसी के अकॉर्डिंग हम आपको जानकारी देते रहेंगे। तो दोस्तों ये था इसका विवरण और बाकी जानकारी आप खुद ले सकते हैं। नोटिफिकेशन आपके सामने रखा हुआ है। इंग्लिश आती है तो इंग्लिश के अकॉर्डिंग देख सकते हैं, हिंदी आती है तो हिंदी के अकॉर्डिंग देख सकते हैं। खासकर राजस्थान के स्टूडेंटों के लिए अच्छा मौका है। बाकी अदर राज्य के इसमें आवेदन करेंगे तो वो थोड़ा सा इसमें नियम न्यू कन्वर्ट कर दिए गए हैं, जो आप इसका latest notification देख के ही कर पाएंगे। तो चलिए दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। अगले बार न्यू अपडेट के साथ फिर शुरुआत करेंगे। Thank you, जय हिंद दोस्तों।